नमस्का देश दुनिया की खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अंक्यता और आईए अप खबरे दिखते मिस्तार से अमिश्याने लिंग्यात और वी शेव लिंग्यात मुद्दे को लेकर यह साफ कर दिया है कि उन्हें अलग धर्म का दर्जा के इंद सरकार नहीं देने वाली है अमिश्याने का एकी लियांगत समुदाय के सभी महंतों का यह क्याना है कि समुदाय को बटने नहीं देना है गाय द्वारत जो भारत बंद बुलाए गया था उसमें काफी हिंसा हुई अभी दो दिन बाद भी इस हिंसा का असर देश के कई हिस्सों मेरे दिख रहा है बुधवार को मद्द प्रदेश की गौलिया जिले के महराजबु रुथाने इलाके में कर्फ्यू में थोड़ी ठीर दी गई है जमु कश्मीर को विशेश दरज़ा दिलाने वाले सम्विधान के आर्टिकल 370 का मामला एक बाफिर चर्चा में आगया है मंगलवा को सुपरिंग कोर्ट ने मामने के सुनवाई के दौरान कहा कि जमु कश्मीर को विशेश दरज़ा दिलाने वाले सम्विधान के आर्टिकल 370 आइस्ताइप राफधान नहीं है अमेरिका में कैलिफॉनिया के सेन बुरोनोर में यूट्यूब मुख्याले पर बड़ा हमला हुआ है खास बात यह है कि यह हमला एक आत्मगाती महिला हमलावर ने किया है इस हमले में कई लोगों के घायल होने की खबर है पुलिस की जवाबी का फाइरिंग में महिला हमलावर भी मारी गई है खबर ये भी है कि उसने खुद की जान दे दी पाकिस्तान में आम चुनाव से ठीक पहले अमेरिका ने मिल्ली मुसलिम लीग को एक विदेशी आतंगवादी संगठन घोशित कर दिया है 49 भारतियों की मौत को लेकर भारत सरकार के खिलाफ दिली हाई कोट में एक अरजी लगाई गई है इसमें कहा गया है कि मौत के लिए भारत सरकार दोशिये लिहाजा कोट अपनी निगरानी में एक कमीटी बना कर इस पूरे मामले की जाच कराए ग्लोबल मारकेट से मिले जुले संकेतों के बीच घरेलू शेर बाजार हलकी बढ़त के साथ खुला कारोबार के शुरू में संसस 68 अंगों की बढ़त के साथ 33449 और निफटी 222 अंग की बढ़त के साथ 1024 के स्तर पर खुला भारती क्रिकेटर गौतम गंभी ने मंगलवा को पाकिस्तान के पूर्व ओल राउंडर शाहिद अफ्रीदी का मजाग उडाते हुए उन्हें आपर इपक व्यक्ति करार दिया दोनों की बीच छिडी ट्वीटर वार को लेकर भारती और पाकिस्तानी फैंस ने सारी हदे पार कर डाली फैंस इन ट्वीट्स को लेकर गाली गलोच पर भी उतर आए सल्मान खान की फिल्म रेस थी का एक सीन लीक हो गया इस सीन में वहाँ बाइक स्टंट करते नजरा रहे हैं इस सिरोमांचक सीन में सल्मान भाई को गिरते हुए पेड़ के नीचे से बाइक निकाल कर ले जानी है फिलाल इस पुलेटर में इतना ही आप बने रहे हैं EMS TV के साथ मनस्कार